आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो देखिए प्रश्न क्या है कि SI के प्रमुख गुण लिखिए। तो SI है क्या चीज? SI जो है ना, ठीक है, ये क्या है, इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट है, ठीक है। इसका अगर ये जो किसका फुल फॉर्म इसका अगर लिखेंगे इंटरनेशनल, ठीक है, सिस्टम ऑफ यूनिट, ठीक है, तो मात्रक का ये अंतर्राष्ट्रीय पद्धति है। तो इसका हमको प्रमुख गुण बताना है, ठीक है। तो देखिए मैं यहाँ पर लिखते जाता हूँ, ठीक है। पहला गुण क्या है, ठीक है, एक भौतिक राशि का एक ही मात्रक होता है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, कोई भी अगर भौतिक राशि है ना तो उसका केवल एक ही मात्रक होता है, ठीक है। जैसे अगर इसका उदाहरण हम लोग देखें, ठीक है, उदाहरण क्या है कि बल का जो SI मात्रक है, ठीक है, बल का SI मात्रक क्या है, बल का SI मात्रक न्यूटन। तो देखिए एम केस में अलग मात्रक है, गुरुत्वीय मात्रक इसका अलग है, लेकिन SI सिस्टम में अगर बात करेंगे ना तो इसका मात्रक क्या होता है, न्यूटन होता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड है, इसको न्यूटन भी हम लोग बोल देते हैं, ठीक है। तो एम केस में देखिए इसको किलोग्राम मीटर प्रति सेकेंड का वर्ग भी बोलते हैं, न्यूटन भी बोलते हैं, ठीक है। तो एम केस में देखिए दो दो मात्रक हो गया है ना, लेकिन SI सिस्टम में अगर बात करेंगे तो इसका मात्रक न्यूटन ही होता है, ठीक है। दूसरा अगर इसका देखें हम लोग गुण, तो ये क्या है, एक दाशमिक प्रणाली है। तो SI सिस्टम क्या होता है ना, दाशमिक प्रणाली होती है, ठीक है। जैसे अगर जैसे अगर हम लोग किलोग्राम को लिखना है, ठीक है, किलोग्राम, तो इसको हम लोग 10 की घात के रूप में व्यक्त कर सकते हैं। किलो मतलब क्या होता है, 10 की घात 3 ग्राम, ठीक है। माइक्रो सेकेंड अगर लिखना है, जैसे ये 1 किलोग्राम हो गया, 1 माइक्रो सेकेंड, तो इसको 10 के घात के रूप में लिख सकते हैं। माइक्रो क्या हो जाएगा, 10 के घात माइनस छः सेकेंड। तो देखिए इसी को हम लोग बोलते हैं दाशमिक प्रणाली। इसको जो भी हमारा गुणज होता है, है ना, जैसे किलोग्राम में किलो गुणज हो गया, तो इसको हम लोग 10 की घात के रूप में लिख सकते हैं। तो ये दूसरा गुण हो गया, ठीक है। तीसरा अगर यहाँ पर देखें तो ये क्या है, संबद्ध प्रणाली है, ठीक है, संबद्ध प्रणाली, तो संबद्ध प्रणाली का मतलब क्या होता है कि ये सात मूल मात्रक पर निर्भर है, ठीक है, सात मूल मात्रक पर निर्भर है। तो जो व्युत्पन्न मात्रक अगर बनाते हैं, ठीक है, व्युत्पन्न मात्रक हम लोग बनाएंगे तो क्या होता है, इन्हीं सात मूल मात्रकों से ही बनाते हैं, ठीक है। जैसे अगर उदाहरण के लिए जैसे आयतन, तो आयतन का मात्रक क्या हो जाएगा, तो आयतन में क्या होता है, लंबाई विमा जो होती है ना तीन बार होता है, तीन बार लंबाई विमा होती है, है ना, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई, तो ये लंबाई का ही विमा है तीनों, तो लंबाई हमारा मूल मात्रक है, तो इसी का ही गुणा करके हमने क्या बना दिया, एल क्यूब। तो देखिए आयतन का मात्रक हो जाएगा एल क्यूब, या मतलब इसको अगर मात्रक में लिखेंगे तो लंबाई का मात्रक क्या होता है, मीटर क्यूब, है ना, तो इसको मीटर क्यूब लिख देंगे। तो देखिए मूल मात्रकों से मिलके ही हम लोग क्या बना सकते हैं, इसका जो व्युत्पन्न मात्रक है, ठीक है, तो इसी को बोलते हैं संबंध प्रणाली, ठीक है। तो ये हो गया तीसरा गुण, ठीक है। और चौथा अगर लिखना चाहें तो क्या लिख सकते हैं, चौथा जो है ये अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली है, सभी देशों में ये प्रयोग होता है अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली, सभी जगह एक समान है। जैसे यहाँ लंबाई का मात्रक अगर भारत में मीटर लिया है तो आप चाहे किसी भी देश में जाइए वहाँ पर SI पद्धति में मीटर ही होगा, ठीक है। तो इसी को बोलते हैं अंतर्राष्ट्रीय प्रणाली। तो ये देखिए ये हमारे SI के प्रमुख गुण हो गए।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।